हेलो दोस्तों, कहानी की शुरुआत में मैडमैक्स अपनी भूलभुलैया दिखाकर कहता है कि एक बार वीर इसमें फंस जाए तो कभी दोबारा बाहर निकल नहीं पाएगा, क्योंकि एक बार भूल भुलैया एक्टिवेट हो जाने के बाद किसी का बाप भी बाहर नहीं निकल सकता। तभी तिम्बकतू वहां आ जाता है और गलती से भूल भुलैया को एक्टिवेट कर देता है और एक रोबोट उस पर हमला कर देता है और मैडमैक्स और मोना अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। फिर करीबन एक माह बाद वापस आते हैं और मैडमैक्स और मोना मिलकर तिम्बकतू की खूब पिटाई करते हैं, क्योंकि उसकी गलती की वजह से ये सब भुगतना पड़ा। तभी तिम्बकतू रोड पर आ जाता है और बुजुर्ग व्यक्ति बनकर इमली को उठा ले जाता है। जिंटू और चुलबुल भी उसका पीछा कर भूल भुलैया में चले जाते हैं और एक पत्थर जिंटू के सर पर गिरने से वह सब कुछ भूल जाता है। जिंटू की याददाश्त चली जाने की वजह से जिंटू को कुछ पता नहीं चलता कि हम इधर जाए या उधर जाएं। चुलबुल और जिंटू दोनों भटकते रहते हैं। इधर वीर इमली को ढूंढता रहता है, लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आता है। फिर वीर के सामने कई रोबोट आ जाते हैं और वीर पर हमला करने लगते हैं, लेकिन Vir anti laser cover on करके वहीं से बच जाता है और फिर बैटरी डाउन होने की एक्टिंग कर नीचे गिर जाता है ताकि वह इमली के पास पहुंच सके। तभी वीर को कुछ रोबोट आते हैं और तिम्बकतू के पास ले जाते हैं। तभी वीर अपनी बैटरी चार्ज करता है और सभी रोबोट को एक एक करके ख़त्म कर देता है। ये सब तिम्बकतू देखकर अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भाग जाता है। वीर और इमली बाहर आते वक्त जिंटू और चुलबुल मिल जाते हैं। ये सब बाहर निकल आते हैं। तभी जिंटू के सर पर नारियल पड़ता है और वह सब कुछ याद आ जाता है। इसी तरह से कहानी की एंड होती है।